पार्टीशन बटवारा ये वो शब्द है जो एक टुकड़े को दो अलग-अलग टुकड़ों में बाट देती है एक नए सरहत का जन्म होता है जो हर वक्त खुर को कोचता है कि उसने एक जमीन के टुकड़े को दो अलग-अलग भागों में बाट दिया कल तक जो अपने थे वो ही एक पल में पराय हो गए कल तक जिनके एक ही दुश्मन थे आज वही एक दूसरे के दुश्मन बन गए दोस्तों मैं बात कर रहा हूँ भारत और पाकिस्तान की ये वो एक ही मा के दो बेटे हैं जिन्नोंने एक साथ अंग्रिजों से अपनी मा को आजाद करवाय था पर आजादी के तुरंट बाद ही एक दूसरे से अलग हो गए खून की होलियां खेली गई अपनोंने ही अपनों का खून बहाया किसी का अपना घर चूटा तो किसी को एक नया घर मिला कुछ सही सलामत अपने नय मुल्क में पहुँच गए और कुछ बीच रास्ते में ही खो गए जहां पहले लाहोर से अमरेज सर बस कुछ मिंटों का ही सफर हुआ करता था वहीं अप उनके बीच कभी न मिटने वाली सरहदे खड़ी हो गई अपनों को फिर से देखने की आस एक पल में ही तूट गई पर आखिरकार 1976 में प्यार और भरोसर की डोर से इन दो मुल्कों को जोडने की कोशिश की गई समझोता एक्सप्रेस से ये ट्रेन दोनों मुलकों के लिए एक नहीं आस थी जिनके अपने बरसों पहले उनसे जोड़ा हो गए थे उनको फिर से देख पाने की एक नहीं उमीद थी शिम्ला समझोता के बाद इस ट्रेन को हरिजनरी दे दी गई और आखिरकार अमरिस सर और लाहोर के बीच के सरहत को समझोता एक्सप्रेस ने जोड़ दिया कहने को समझोता एक्सप्रेस पाकिस्तान के लाहोर से भारत की राधानी देली तक चला जाती है पर सही मायनों में समझोता एक्सप्रेस लाहॉर से अटारी और अटारी से लाहॉर तक ही चला जाती है अटारी भारत का आकर स्टेशन होता है जहां उसके बाद पाकिस्तानी सीमा शुरू हो जाती है लाहोर से अटारी तक आने वाली समझाता एक्प्रेस पाकिस्तान रेलवेस की होती है अटारी से ओल डेली तक ये ट्रेन भारती रेलवेस चलाती है international ट्रेन होड़ने के कारण ये सफर इतना असान नहीं होता और हर कोई इस ट्रेन में सफर नहीं कर सकता जिनके पास सही documents होते हैं, वीज़ा होता है, वही इस train में सफर कर सकते हैं जातार लोग अपने बिचड़े परिवारों से मिलने, इलाज करवाने, तीर तेयात्रा करने और टेवार मनाने के लिए इस train में यात्रा करते हैं भारत में ये ट्रेन ओल्ड टेली से रात को करीब साड़े 11 बचे निकलती है और सुभध साड़े 7 बचे अटारी पहुंचती है. इस बीच ट्रेन का कोई स्टॉपेज नहीं होता. इसे चलती ट्रेन में ना कोई गैर चढ़ सकता है और ना ही कोई उतर सकता है. सुबह अटारी पहुँचने के बाद यात्रियों को एक दूसरे ट्रेंड में बैठना होता है और उससे पहले उनके डॉकुमेंट्स की चेकिंग होती है जिसमें बहुत वक्त लगता है करीब तीन घंटे के बाद फिर से वो अपने सफर के शुरुवात करते हैं एक नई ट्र फिर से वो वापस ट्रेंड में बैठ कर लाहॉर तक के अपने सफर को पूरा करते हैं लाहॉर से वापस आने पर फिर से पाकिस्तान के वागा स्टेशन पर चेकिंग होती है और ट्रेंड के भारत में एंटर करते ही अटारी में फिर से चेकिंग होती है और फाइनली अटार नेरिवस की ट्रेन यात्रियों को ओल्ड दली तक ले जाती है बात करें सुरक्षा की तो इस ट्रेन की ऐसी सुरक्षा है कि कोई परिंदा भी पर ना मार पाए पर कुछ लापपरवाई हो के कारण से इस ट्रेन पर दोश्मनों के हमले भी हुए हैं कई बार दोनों देशों के रिष्टे में करवाहटे आई और इस दोरान ट्रेन को रोका गया पर कुछ दिनों बात फिर से समझोता एक्सपर्स की सेवा को बहाल किया गया दोस्तो एक बात तो है कि सभी इंसान बुरे नहीं होते, कुछ लोग हैं जिनको खून-करबापसंद होता है वो अंपर लोग जिनको जिन्दगी का मतलब पता नहीं होता वही जिन्दगियों के साथ खेलते हैं कभी प्यार की ताकत को ना समझने वाले ये वही लोग हैं जो नफरते फैलाते हैं, तुम नफ्रतों के तीर जितने भी चलाओगे, हमारी महबबत की कवज को कभी न तोड़ पाओगे तुम अपनी बातों में चाहे जितने भी जहर मिलाओगे अमरित से भरे हमारे मन को कभी न बदल पाओगे तुमसे एक विंती है, ज़रा एक बार मुहब्बत के मिठास को अपने गले से नीचे उतार करके देखो ये सारी दुनिया में जन्नत और लोगों में खुदा ना पाओ तो मेरा नाम बदला हुआ पाओगे दोस्तों थैंक्यू उस वीडियो को देखने के लिए जै हिंद and God bless you all